गुड इवनिंग एवरीवन। हम लोग West Bengal Board का चैप्टर बाय चैप्टर कंप्लीट कर रहे हैं। मैं हूं Himanshu Kumar Kaushik. 1.2 तक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग 1.3 स्टार्ट करेंगे। आइए 1.3 का 1 और 2 इस वीडियो में हम लोग करेंगे। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन है हमारे पास 1.3 का। आज हम लोग फर्स्ट और सेकंड हम लोग करने वाले हैं, राइट। फर्स्ट और सेकंड हम लोग करेंगे आज। आइए फर्स्ट नंबर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में बोला है the difference of two positive whole number, right. Difference of two positive whole number is 3। Okay, को दो, कोई भी दो पॉजिटिव नंबर का डिफरेंस यहाँ पे 3 है and the sum of their square is 117। और फिर उन्हीं नंबर्स का अगर स्क्वायर करके फिर हम उसको ऐड करते हैं तो वो 117 आता है। हम लोग को पहले इक्वेशन फॉर्म करना है, फिर उसको सॉल्व करना है। आइए स्टार्ट करते हैं। दो नंबर होल नंबर जिनका डिफरेंस 3 है, तो हम कोई भी एक नंबर को पहले x पकड़ लेते हैं या फिर कोई भी आप पकड़ लीजिए, वेरिएबल मैटर नहीं करता है। आइए करते हैं, स्टार्ट करते हैं। Let the one, let one of the, आप इसको मिटा सकते हैं यहाँ पे, let one of the whole number be x। अगर एक नंबर x होता है तो दूसरा नंबर क्या होगा, अदर होल नंबर बिल भी क्या होगा बताइए। या तो वो x प्लस थ्री हो सकता है या फिर x माइनस थ्री हो सकता है, क्योंकि तीन का ही डिफरेंस है ना। हम लोग x प्लस थ्री इसको पकड़ लेते हैं। अब यहाँ पे हमने दोनों नंबर को एज्यूम कर लिया, एक को एज्यूम किया, उससे हमारा दूसरा नंबर डिराइव हो गया। अब हम लोग जो इक्वेशन में बोला है हम लोग उसको अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन करके पुट करते हैं उस फॉर्म में। तो बोला है कि सम ऑफ द नंबर्स, तो पहला अगर x का आप सम का स्क्वायर करोगे, square of, square of the sum of the numbers, right. तो पहले स्क्वायर कर लेते हैं तो x स्क्वायर हो जाएगा इसका, सेकंड वाले नंबर का क्या हो जाएगा, x प्लस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। बोला है इनका जो स्क्वायर होगा उनको को ऐड करने से आपका 117 आना चाहिए, राइट। आइए अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। ये आपका हो जाएगा x square plus x square plus six x plus nine equal to one one seven, right. ये आपका आ जाएगा two x square plus six x plus nine minus one one seven equal to zero, correct. अब आप आगे इसको सॉल्व करो, ये हो जाएगा two x square plus six x plus nine, ये इसको करोगे तो माइनस वन जीरो एट आ जाएगा आपका। यहाँ पे आप क्या करो, टू कॉमन ले लो, ये हो जाएगा x square plus three x minus fifty four equal to zero. ये टू उधर चला जाएगा, जीरो बाई टू हो जाएगा तो वो वापस जीरो हो जाएगा। X square plus three x minus fifty four equal to zero, ये आपका इक्वेशन है। मिडिल टर्म फैक्टर करना है इसको। फिफ्टी फोर का फैक्टर क्या क्या होता है आइए देख लेते हैं। Twenty seven, nine, थ्री थ्री, राइट। इसको प्लस या माइनस करके आपको थ्री लाना होता है, तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली कर लेते हैं three into three, two into two, तो थ्री थ्री जो nine minus two, nine minus four, four होता है, तो कितना आता है, फाइव आता है। आपको लाना कितना है, आपको लाना है यहाँ पे थ्री, तो क्या कर सकते हैं, सॉरी यहाँ पे मैंने गलत किया है, थ्री होगा आपका, राइट, थ्री, तो थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टू जा सिक्स, तो नाइन माइनस सिक्स आपका थ्री आ जाएगा। आइए यहाँ पे एक लाइन खींच लेते हैं और इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे ये हो जाएगा आपका x square plus nine minus six हम लोग लिख सकते हैं x minus fifty four equal to zero. देखिए मिडिल टर्म फैक्टर का क्या होता है, ये नाइन माइनस सिक्स करके जो यहाँ पे है वो आ रहा है थ्री हमारा, और नाइन इंटू सिक्स करके आपको देखिए ये आ जा रहा है सी नंबर, तो फिफ्टी फोर। आगे बढ़ते हैं, x square plus nine x minus six x minus fifty four equal to zero. X common ले लो आप, एक्स प्लस नाइन, यहाँ पे माइनस सिक्स कॉमन लेंगे, एक्स प्लस नाइन आएगा इक्वल टू ज़ीरो। ये आपका एक आ गया एक्स प्लस नाइन, दूसरा आ गया x minus six equal to zero, therefore x equal to minus nine and plus six. हम लोग देख सकते हैं एक्स का वैल्यू डिराइव कर चुके हैं हम लोग। तो एक नंबर होल नंबर क्या आया, एक नंबर अगर सिक्स होता है तो दूसरा नंबर क्या होगा, सिक्स प्लस थ्री जो हम लोग एज्यूम किए थे, ये नाइन। देख लीजिए अब दोनों का सम बोला है वन वन सेवन आना चाहिए। अब देख लीजिए thirty six plus eighty one क्या आपका वन वन सेवन आता है, ऑफकोर्स आता है। ठीक है, आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो आपका क्वेश्चन नंबर टू है, राइट। आइए क्वेश्चन नंबर टू हमारा क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर टू कहता है the base of a triangle is eighteen metre more than two times of its height. कोई एक ट्रायंगल है जिसका बेस क्या है, उसका हाइट का टू टाइम्स से एटीन ज़्यादा है। If the area of the triangle is three sixty square metre then let us determine the height of it. तो हम लोग को हाइट निकालना है। क्या करते हैं हम लोग, हाइट को हाइट को एज्यूम कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं। क्या है, let the height of the triangle be x, right. अगर हाइट को x करते हैं तो आपका बेस कितना होगा, बेस will be, base क्या बोला है आप क्वेश्चन को गौर से पढ़िए, 18 more than two times of height. तो हाइट का टू टाइम्स कितना होता है, टू एक्स। अगर इससे बोला 18 ज़्यादा तो इसमें आप 18 प्लस कर दो, ये आपका बेस मिल गया, राइट। अब हम अपने पास क्या है, हाइट और बेस दोनों है। क्वेश्चन में पूछा है कि इनका हाइट बेस हम लोग को डिटरमाइन करना है, और जो दिया हुआ है आपके पास डेटा है वो है 360 इनका एरिया दिया हुआ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, area of triangle निकालते हैं। इक्वल टू क्या फॉर्मूला होता है, one by two into base given है आपके पास इंटू हाइट गिवन है, राइट। ये दे देते हैं one by two into base कितना है टू एक्स प्लस एटीन और हाइट कितना है आपका एच, एरिया कितना गिवन है थ्री सिक्सटी। आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। इसको क्या लिख सकते हैं हम, इनमें से अगर टू कॉमन ले ले तो ये हो जाएगा two by two x plus nine into h, right. अब यहाँ पे हम देखिए टू प्लस टू को टू में टू से डिवाइड कीजिएगा आप, कैंसिल हो जाएगा। अब जो आपके पास अवेलेबल है वो है थ्री सिक्सटी इक्वल टू, अब हाइट का वैल्यू अपना क्या है एक्स है, तो यहाँ पे आप एक्स रख दीजिए, ये हो जाएगा एक्स प्लस नाइन, हाइट को हम लोग एक्स ही एज्यूम किए थे ना, थ्री सिक्सटी इक्वल टू ये हो जाएगा आपका x square plus nine x, correct. अब आपका जो बनता है यहाँ पे Quadratic Equation, ये हो जाता है x square plus nine x minus three sixty equal to zero, correct. अब थ्री सिक्सटी का आपको एलसीएम लेना है और उसको प्लस माइनस करके नाइन लाना है। आप उसका मिडिल टर्म फैक्टर करके देख लो थ्री सिक्सटी का कितना आता है। सपोज थ्री सिक्सटी का फैक्टर हम यहीं पे निकाल लेते हैं। आप पहले टू से करोगे तो ये कितना हो जाएगा वन एट्टी, फिर से आप टू से करोगे तो कितना आ जाएगा नाइन्टी, फिर से आप टू से करोगे फोर्टी फाइव, टू से करोगे कितना हो जाएगा, टू से तो होगा नहीं, थ्री से करो फिफ्टीन हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे देखो आप थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू जा twenty four, twenty four minus fifteen करोगे आपका नाइन आ जाएगा। ओके, आगे कुछ करने का ज़रूरत नहीं, यहीं से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ये हो जाएगा x square plus twenty four minus fifteen x minus three sixty equal to zero. ये आ गया आपका x square plus twenty four x minus fifteen x minus three sixty equal to zero. X common ले लो आप, एक्स प्लस ट्वेंटी फोर हो जाएगा, यहाँ पे आप माइनस फिफ्टीन कॉमन ले लो, ये एक्स प्लस ट्वेंटी फोर आ जाएगा। जो आपके पास अभी है एक्स प्लस ट्वेंटी फोर और x minus fifteen equal to zero. X का जो वैल्यू आपको मिलेगा, एक मिलेगा माइनस ट्वेंटी फोर और एक आपको मिलेगा प्लस फिफ्टीन, राइट। तो ये अपना आंसर आ गया एक्स का वैल्यू। अब हाइट जो आपका कितना हो गया, हाइट हो गया आपका फिफ्टीन, हाइट इक्वल टू आप बोल सकते हो ट्रायंगल का जो हाइट आया आपका फिफ्टीन आया, राइट। वीडियो देखिए पसंद आता है शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए वीडियो को, और सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जो ज़रूर करें और इसी तरह से बने रहिए। सारा चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे one by one. Thank you, thanks a lot, thanks for watching my YouTube channel, thank you.